भारत का विश्व प्रसिद और सबसे पवी 33 ती स्थल वैश्णो देवी मंदिर जम्गो कस्मेर राज की तुरिकुटा पहाडियों पर बसा हुआ है माता वैश्णो देवी का या पवित्र मंदिर एक पहाडी में एक गुफा के अंदर बना हुआ है और हर साल यहां लाखो बगत यात्रा करने आते हैं जितना मात वैश्णो देवी का है उतना ही मात वैश्णो देवी का है उतना ही मात वैश्णो देवी मंदिर के अंदर तक पहुचने के लिए एक प्राचिन गुफा का भी प्रयोग किया जाता है या गुफा बहुत ही चमतकारी और रहस्यों से भरी हुई है और आज के इस वीडियो में हम माता वैश्णु देवी की मंदिर से जुड़े कुछ रहस्यों के बारे में जानेंगे मातवा वैश्णुदेवी की दर्शन के लिए वर्तमान में जिस रास्ते का इस्तमाल किया जाता है वागुफा में प्रवेश का प्राकृतिक रास्ता नहीं है शद्धालू की बड़ती संख्या को देखते हुए इस कृतिम रास्ते का निर्माड 1977 में किया गया था वर्तमान में इसी कृतिम रास्ते से शद्धालू माता की दर्बार में पहुंसते हैं यहाँ आने वाले स्द्धालू में से किस्मत वाले बक्तों को ही प्राचिन गुफा से आज भी माता के भवन में प्रवेश करने का सवभाग मिल जाता है यहाँ पर एक नियम है कि जब भी आने वाले स्द्धालू की संख्या 10,000 से कम होती है तब प्राचिन गुफा का द्वार खोल दिया जाता है और स्द्धालू को उस गुफा में जाने की अनुमती मिल जाती है माता वेश्नुदेवी की दर्वान में इस प्राचिन गुफा का काफी मत्व है मानने था है कि प्राचिन गुफा के अंदर भैरों का सरीर मौजूद है माता ने यहीं पर भैरों को अपने तृशुल से मारा था और भैरों का सिर उड़कर भैरों घाटी में चला गया और सरिर यहीं पर रहे गया जो आज भी यहां मौजूद है इस प्राचिंग गुफा का महत्व इसलिए भी है क्योंकि इसमें पवित्र गंगा जल प्रभाई धोते रहती है इस जल से पवित्र होकर माता के दर्बार में पहुचने का एक विसेस महत्वा मान जाता है वैश्णोदेवी मंदिर तक पहुचने वाली घाटियों में कई पड़ाओ भी है जिन में से एक है आधि कुवारी यहीं एक और गुफा भी है जिसे गर्बजुन के नाम से जाना जाता है गर्बजुन गुफा को लेकर मानने ता है कि माता यहां 9 मेने तक उसी प्रकार रही थी जैसे एक शिशु माता के गर्बे में 9 मेने तक रहता है गर्वुजुन गुफा को लेकर ऐसा माना जाता है कि इस गुफा में जाने से मनुष्य को फिर गर्वे में नहीं जाना पड़ता है अगर मनुष्य गर्व में आता भी है तो गर्व में उसे कर्ष्ट नहीं उठाना पड़ता है और उसका जन्म सुक एवां वैवों से भरा होता है दोस्तों ये थे मां वैश्ण देवी के गुफा से जोड़े कुछ रहे से मुझे उमेद है कि आज का ये वीडियो आपको पसंद आया हो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलेगा और ऐसे ही वीडियोस रोजाना देखने के लिए अमारे चैनल को सस्क्राइब जरूर कर लीजेगा मैं मिलता हूँ आपको अपने ऐसे ही अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार